तो जम्मू Kashmir में आज दो बड़े ऑपरेशंस ऐसे हुए जिसमें तीन आतंकवादियों को जो है वो मार गिराया गया। ये जो आप तस्वीर अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये उन मारे गए आतंकवादियों से जो है वो रिकवरी हुई है। मैं आपको बताना चाहूँगा कि आज Tandhar और Machail सेक्टर में जो है वो एक बड़ी जो है सुरक्षा बलों को एक उपलब्धि जो है वो मिली है। उस दौरान तीन आतंकवादी जो है वो मारे गए हैं। क्या है पूरी इंफॉर्मेशन आपको बताते हैं कि आज सुरक्षा बलों को इनपुट मिला था कि 28 तारीख की रात को कुछ आतंकवादी Tandhar और Machail सेक्टर से इन्फिल्ट्रेशन करने जा रहे हैं और ऐसे में सुरक्षा बलों के इनपुट के दौरान जम्मू Kashmir पुलिस, बीएसएफ, सीआरपीएफ और भारतीय सेना की टीमों ने उस पूरे इलाके में एक एम्बुश लगाया और एम्बुश के दौरान जैसे ही टेररिस्ट वहां पर पहुंचे और उनके साथ एक एनकाउंटर स्टार्ट हुआ। Tandhar में दो आतंकवादी जो है वो मारे गए, जबकि Machail सेक्टर में एक आतंकवादी को सुरक्षा बलों ने मार गिराया। हालांकि काफ़ी टफ टेरेन होने की वजह से एलओसी का इलाका था और वहां पर कई कठिनाइयों का सामना करना पड़ा सुरक्षा बलों को, लेकिन समय रहते हुए इस सफलता को उन्होंने पा लिया। यानी आपको बता दें कि जो आतंकवादी सीमा पार यानी पाकिस्तान से भारतीय सीमा की तरफ घुसपैठ करने का प्रयास कर रहे थे, उनके साथ एक मुठभेड़ शुरू हुई, गोलियों का तबादला शुरू हुआ और उस दौरान जो है दो आतंकवादी Tandhar सेक्टर में और एक आतंकवादी Machail सेक्टर में जो है वो मारा गया। इस पूरी खबर की जानकारी भारतीय सेना की तरफ से साझा की गई, यानी भारतीय सेना के एक ब्रिगेड कमांडर ने इस पूरे ऑपरेशन का हवाला दिया और जो रिकवरीज हुई हैं उन रिकवरी को डिस्प्ले किया, यानी पूरा बताया कि उसमें काफ़ी कुछ गोला बारूद, हथियार यानी ग्रेनेड, पिस्टल्स और कई दिगर जो है वो सामान वहां से बरामद हुआ। बहरहाल आज सुबह की ये सबसे बड़ी खबर थी और शाम को सेना ने इस पर पूरी डिटेल में बताया कि इस ऑपरेशन को किस तरीके से लॉन्च किया गया, किस तरीके से इंफॉर्मेशन जो है इंटेलिजेंस इनपुट मिले थे कि आतंकवादी भारतीय सीमा की तरफ जो है वो घुसपैठ का प्रयास कर रहे हैं और वहां पर एक एनकाउंटर शुरू होता है और इस एनकाउंटर में तीन आतंकवादी जो है वो मारे गए। ये सुरक्षा बलों के लिए एक बहुत बड़ी सफलता थी। हालांकि उन्होंने ये कहा कि अभी भी ऑपरेशन जो है वो जारी है, सर्च ऑपरेशन उस पूरे एलओसी के इलाके में चलाया जा रहा है, जबकि खराब वेदर होने की वजह से मौसम, क्योंकि उस इलाके में करवट बदलता रहता है, तो ऐसे में कहीं ना कहीं सुरक्षा बलों के लिए चुनौती थी, लेकिन सुरक्षा बलों ने समय रहते हुए उन आतंकवादियों को मार गिराया। इसके साथ तीसरी मुठभेड़ की खबर जो है वो राजौरी के लठी इलाके से निकलकर, ख्वास लठी का इलाका है, वहां से निकलकर सामने आई। बहरहाल वहां पर यह बताया जा रहा था सूत्रों के मुताबिक कि सुबह जो है वो आतंकवादियों और सुरक्षा बलों के बीच में कॉन्टैक्ट एस्टेब्लिश होता है, फायरिंग होती है और उस दौरान काफ़ी थिक फॉरेस्ट यानी जंगल का इलाका होने की वजह से आतंकवादी कहीं छिप जाते हैं। हालांकि वहां भी ऑपरेशन अभी भी कंटिन्यू है, वहां सर्च ऑपरेशन जो है वो चलाया जा रहा है। बहरहाल सुरक्षा बलों को जो बड़ी कामयाबी मिली है, आज जम्मू Kashmir के अंदर तीन ऐसे ऑपरेशन जो है वो चले हैं, जिनमें दो में तीन आतंकवादियों को मार गिराया जो कि Kashmir घाटी के बताए जा रहे हैं, और तीसरा रजौरी सेक्टर में यानी रजौरी का जो लटी इलाका है जो कि ख्वास के जंगलों में उसके पास का इलाका है, इससे पहले भी वहां पर सस्पिशियस मूवमेंट जो है वो देखी गई थी। बहरहाल वहां भी अभी ऑपरेशन जारी है। आतंक के खिलाफ सुरक्षा बलों का लगातार जो है जीरो टॉलरेंस ये रणनीति जो है वो चल रही है कि जम्मू Kashmir के अंदर जहां से भी आतंकवादी घटनाएं निकलकर सामने आ रही हैं उनको जो है वो नोटिस किया जाए और उन आतंकवादियों को जल्द ढूंढकर मार गिराया गया। जम्मू डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो जम्मू संभाग के अंदर कई जैसे रजौरी, पुंछ, सांबा, कठुआ, डोडा, भद्रवाह, ये तमाम तरह के जितने भी इलाके हैं जहां कहीं से भी खबरें निकलकर सामने आई थी, वहां पर सुरक्षा बलों ने अपने बड़े ऑपरेशंस जो है वो चलाए और कई आतंकवादियों को मार गिराया, जबकि अभी भी सुरक्षा बलों के कम्बिंग ऑपरेशन जो है वो जारी है। ऐसे में कुछ जगहों से स्केचेस भी सुरक्षा बलों ने साझा किए थे, स्केच बनाकर भी सोशल मीडिया पर कि इस तरह के जो संदिग्ध हैं वो इन इलाकों में देखे गए हैं। यदि किसी को इन संदिग्धों के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन मिलती है तो वो सुरक्षा बलों को बताए और उसे जो है वो इनाम भी दिया जाएगा और उनकी जो जानकारी है, उनके आइडेंटिफिकेशन जो है उसे गुप्त रखा जाएगा, यानी हाइड रखा जाएगा। तो ऐसे में आज जम्मू Kashmir से ये खबरें निकलकर सामने आई और तमाम इस समय चुनावी माहौल है, चुनावी सरगर्मियां काफ़ी तेज हैं, तो सुरक्षा के माध्यम से अगर देखा जाए तो सुरक्षा के मद्देनज़र ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का भी प्रयास था और तमाम जम्मू Kashmir प्रशासन का भी कि इलेक्शन में कोई किस तरीके की खलल ना डाली जाए या फिर कोई इस तरीके का प्रयास ना हो जिससे इलेक्शन में कोई परेशानी हो। तो ऐसे में सुरक्षा व्यवस्था कड़ी की गई है। एक्स्ट्रा फोर्सेस यानी पैरामिलिट्री फोर्सेस को डिप्लॉय किया गया है। जम्मू Kashmir पुलिस, एसओजी, सेना, तमाम जितने भी सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, इवन के बीएसएफ भी, उसको भी अलर्ट मोड पर रखा गया है ताकि जिस इलाके से भी इस तरीके की कोई खबर निकलकर सामने आती है तो तुरंत उस पर एक्शन किया जा सके। आप जुड़े रहिए the publish mirror के साथ। हम जल्द लौटेंगे किसी और खबर को लेकर। नमस्कार।